हेलो दोस्तों, एक बार फिर से स्वागत है आपका SUCCESS POINT AGRA में और आप देख रहे हैं teacher education curriculum on senior secondary level, यानी कि आज हमारा जो टॉपिक है शिक्षक शिक्षा में वो है उच्च माध्यमिक स्तर पर पाठ्यक्रम और इसका भाग जी देख रहे हैं आप। मैं हूं आपका दोस्त Avi SIROHI और आप हमारे चैनल में SUCCESS POINT AGRA में आपका स्वागत है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं हमारी सीरीज Teacher Education का पार्ट जी। आप बने रहिए हमारे साथ SUCCESS POINT AGRA। Teacher Education यानी कि curriculum on senior secondary level, उच्च माध्यमिक स्तर पर पाठ्यक्रम। अक्सर करके ये प्रश्न जो आता है वो एम एड के 301 पेपर में, बी एड में जो पेपर चल रहे हैं उसमें, बी टी सी में, टेट सी टेट के लिए तो इम्पोर्टेंट है ये, ठीक है ना। तो हम इसको स्टार्ट करेंगे कि उच्च माध्यमिक स्तर पर जो हमारा पाठ्यक्रम है वो किस लेवल पर जाना चाहिए। तो उच्च माध्यमिक लेवल के जो पाठ्यक्रम की हम बात कर रहे हैं उसका हम कुछ भिन्न भिन्न स्टेप में हम इसको सीखेंगे। तो इसके कितने स्टेप हैं वो हम देखेंगे। पाठ्यक्रम निम्नवत है जिनका अध्ययन निम्न स्तरों पर प्रशिक्षुओं को करना चाहिए। चलिए स्टार्ट करते हैं। तो इसका जो Teacher Education का फर्स्ट पार्ट है वो है आपका पाठ्यक्रम का बाल्यावस्था एवं वृद्धि, यानी कि जो पीपल टीचर हैं जो बी एड या बी टी सी या एम एड की तैयारी कर रहे हैं उनको सबसे पहले हमारे पाठ्यक्रम में बाल्यावस्था का अध्ययन करना चाहिए, क्योंकि हमारे बाल्यावस्था के अध्ययन के बाद ही हम लोग बढ़ पाएंगे कि आखिरकार आगे क्या है। दूसरा पॉइंट है हमारे में सामयिक भारत एवं शिक्षा। सामयिक भारत एवं शिक्षा यानी कि भारत की परिस्थितियां कैसी हैं और उस परिस्थितियों के अकॉर्डिंग ही हम लोग शिक्षा का जो पाठ्यक्रम निर्माण करते हैं। तो हमें इसमें भारत की सामयिक स्थिति के बारे में और शिक्षा की परिस्थिति के बारे में भी अध्ययन करना होगा। अब जो तीसरा पॉइंट है हमारे पास विशेष तौर पर, उसमें देखेंगे आप अधिगम एवं शिक्षण। अधिगम से यहाँ तात्पर्य होगा कि हमें किस तरीके से लर्निंग प्रोसेस को आगे बढ़ाना चाहिए, तो लर्निंग और टीचिंग मेथड ये भी हमें इसमें ध्यान रखना होगा। इसी का चौथा पार्ट है ज्ञान एवं पाठ्यक्रम, यानी कि अगर हम माध्यमिक स्तर पर देख रहे हैं तो ज्ञान को भी हमें इसमें ध्यान रखना होगा। इसी का पांचवा भाग है समावेशी विद्यालय का निर्माण, यानी ऐसे विद्यालय का निर्माण जहां पर सभी बच्चे मिश्रित अवस्था में पढ़ सके।
इसका अगला पॉइंट होगा हमारा छठवां, पाठ्यक्रम से परे भाषा, यानी कि जहाँ भाषा को जो है लैंग्वेज में न समझकर एक मानविक भाषा में समझा जाए। अगला है विषयों की समझ एवं विद्यालय विषय। सातवां पॉइंट हमारा क्या है, विषयों की समझ एवं विद्यालय विषय, यानी स्कूल के जो टॉपिक विषय हैं, सब्जेक्ट है, उनको विशेष ध्यान दिया जाना चाहिए। आठवां पॉइंट है हमारा कला एवं सौंदर्य शास्त्र, यानी शिक्षा में कला और सौंदर्य शास्त्र का भी वर्णन रहना चाहिए। अगर ये नहीं है तो समझ लीजिए माध्यमिक स्तर पर हम लोग इसको लेवल को सही नहीं कर पा रहे हैं। अगला हमारा जो पार्ट है नौवां, वो है आईसीटी का आलोचनात्मक अध्ययन। आईसीटी का मतलब है यहाँ पे जो ओवरहेड प्रोडक्ट प्रोजेक्ट होता है या जो हमारे यहाँ टेक्निकल पॉइंट होते हैं, उन सब चीज़ों का हम लोग किस तरीके से इस्तेमाल कर पा रहे हैं, ये चीज़ें जो है हमें आलोचनात्मक अध्ययन में करनी होंगी पीपल टीचर को। अब आगे बढ़ेंगे हम चयनात्मक विषय, यानी कि हम कोई भी एक विषय को सेलेक्ट कर सकते हैं कि हमें क्या सेलेक्ट करना है। अक्सर करके आपने देखा होगा कि जब बच्चा ट्वेल्थ में आता है तो उसको मैथ या फिर बायो या ये सेलेक्ट करना होता है। चलिए अब आते हैं हम योग शिक्षा। माध्यमिक स्तर पर योग शिक्षा का विशेष योगदान है, हमारे पाठ्यक्रम में भी रखा जाता है कि योग शिक्षा महत्वपूर्ण है। इसी के बाद इसमें अगला भाग जो आता है वो हम विशेष तौर पर देखेंगे मूल्य एवं शांति की शिक्षा, यानी कि मूल्य हमारे क्या हैं, हमारी शिक्षा के जो मूल्य हैं वो क्या हैं, यानी कि हम अगर बात करें वैल्यूज़ की तो वैल्यूज़ हमारे यहाँ बहुत वैल्यूएबल है। अगला पॉइंट हम बढ़ेंगे, ठीक है, पर्यावरणीय शिक्षा। देखिए एक ये विद्यालय का फोटो दिखाया जा रहा है जहाँ पर पर्यावरण के स्तर पर शिक्षा दी जा रही है। बच्चे सारे यूनिफॉर्म में हैं, स्कूल ग्राउंड में बैठे हैं और ये जो है एक पर्यावरण का सबसे अच्छा तरीका है पर्यावरणीय शिक्षा देने का, आसान से आसान तरीका, उन्हें पर्यावरण के साथ संलिप्त रखना चाहिए। अब आएगा हमारा निर्देशन एवं शिक्षा, यानी गाइडेंस एंड एजुकेशन। तो गाइडेंस करना बहुत ज़रूरी है। ये जो आप देख रहे हैं इसमें हमने गाइडेंस को ही डिफाइन किया है। अगला पॉइंट हम बढ़ेंगे लिंग विद्यालय एवं व्यवसाय। लिंग के आधार पर भी शिक्षा दी जाती है, क्योंकि देखिए जैसे जैसे बच्चा माध्यमिक स्तर पर आता है वहाँ पर लड़कियाँ जब माध्यमिक स्तर पर आती हैं तो उनके शारीरिक बदलाव होते हैं और जो लड़के आते हैं उनके भी शारीरिक बदलाव होते हैं। तो लिंग में लिंग के आधार पर भी शिक्षा इनको विशेष तौर पर बनानी चाहिए। अगला भाग है स्वास्थ्य एवं शारीरिक शिक्षा, यानी कि जब हम माध्यमिक स्तर का पाठ्यक्रम देखते हैं तो शारीरिक और स्वास्थ्य के प्रति हमें ध्यान देना होगा। अगला है शिक्षण, किन्हीं दो विषयों का शिक्षण अभ्यास। यहाँ पर किन्हीं दो ऐसे सब्जेक्टों को हमें शिक्षण अभ्यास में लेना होगा जो हमारे लिए टीचिंग के लिए महत्वपूर्ण होंगी। ये खासकर बीएड और बीटीसी वालों के लिए महत्वपूर्ण होगा।
अच्छा, दूसरा है प्रायोगिक कार्य। प्रायोगिक कार्य के अंतर्गत हम निम्न गतिविधियों का अध्ययन करेंगे। अब कौन सी कौन सी गतिविधि हमें प्रायोगिक कार्य में पढ़नी है, जरा समझते हैं। पहला पार्ट है इसका विद्यालय अनुभव, यानी कि किसी भी टीचर को सबसे पहले एक एक्सपीरियंस होना बहुत ज़रूरी है। एक्सपीरियंस कैसे आएगा? धीरे धीरे करके पढ़ाने से, तो उसको स्टार्ट करना चाहिए, ठीक है ना, विद्यालय अनुभव। दूसरा पॉइंट है विषय वस्तु एवं कार्य योजना। उसको विषय वस्तु के अनुसार अपनी कार्य योजना भी बनानी चाहिए, क्योंकि ये विषय वस्तु एवं कार्य योजना जिसमें हम पाठ्य योजना भी बनाना सम्मिलित है। तो हमें पाठ्य योजना बनाकर पढ़ाएंगे तो हमारा जो कंटेंट एक्सप्लेनेशन होगा वो बहुत ही उत्तम होगा। दूसरा है, तीसरा पॉइंट है इसका छात्र एवं शारीरिक शिक्षा, यानी विद्यालय के जो छात्र हैं वो प्रायोगिक कार्य में अक्सर करके आपने देखना चाहिए कि उनको शारीरिक शिक्षा प्रैक्टिकली नॉलेज दी जानी चाहिए, ना कि थ्योरेटिकल, क्योंकि ये प्रायोगिक कार्य है। अगला है क्षेत्रीय कार्य। क्षेत्र में जो कार्य होते हैं उन कार्यों के बारे में भी जानकारी होना जरूरी है, क्योंकि जब तक हम इस शिक्षा को वास्तविकता से नहीं जोड़ेंगे तब तक वो ज्ञान अधूरा माना जाएगा। इसका अगला पॉइंट जो रहेगा वो बहुत ही महत्वपूर्ण, व्यक्तित्व विकास, यानी मनुष्य का व्यक्तित्व किस तरीके से निर्माण होता है, तो वो भी समझना जरूरी है, क्योंकि पर्सनालिटी डेवलपमेंट के हिसाब से ही आज के हिसाब से मैनेज किया जाता है। अगला भाग रहेगा हमारा क्षेत्रीय विकास, यानी कि जिस क्षेत्र में हम विद्यालय चला रहे हैं, जिस क्षेत्र में बच्चे रहते हैं, उसका विकास किस प्रकार से हो सकता है, ये भी हमारे पाठ्यक्रम में समायोजित होना चाहिए। ये प्रायोगिक कार्य का एक विशेष भाग रहेगा। अच्छा, अगला है हमारा विद्यालय समुदाय संबंधित कार्य, यानी विद्यालय समुदाय से संबंधित कौन से कौन से हमारे कार्य होते हैं, वो सारे कार्य शिक्षक ही हमें बता सकते हैं। ये एक विद्यालय के किसी फंक्शन का हमने फोटो इसमें लगाया है, ठीक है, तो वो भी एक विद्यालय से संबंधित कार्य है। ग्रंथालय एवं प्रयोगशाला, नौ आठवें नंबर पे हमने रखा है ग्रंथालय एवं प्रयोगशाला। ग्रंथालय का मतलब ये है कि लाइब्रेरी जो है, पुस्तकालय जो है, प्रयोगशाला जो है, वो हमारे किस लेवल की है और उसमें किस लेवल की बुक हमारे यहाँ अवेलेबल हैं, वो भी हमारे लिए बहुत इंपॉर्टेंट होगा। और सबसे महत्वपूर्ण पार्ट इसका जो नौवां है वो है शिक्षण सहायक सामग्री तथा अनुदेशात्मक सामग्री का निर्माण, यानी कि टीचिंग एड्स। टीचिंग एड्स हम लोग कौन से कौन से इस्तेमाल करते हैं, क्या क्या है इसमें देखिए, जैसे दिखाई दे रहा होगा आपको, सूचना पट है, श्याम पट है, ब्लैक बोर्ड है, ग्लोब है, ये सब चीज़ें इसमें हमारी कम्प्लीटली रहेंगी। दसवां है परीक्षण निर्माण एवं कार्य। परीक्षण निर्माण एवं कार्य से तात्पर्य होगा क्या होगा आपका, कि अगर हम कोई कार्य कर रहे हैं तो उसके लिए जो हम टेस्टिंग लैब बना रहे हैं वो टेस्टिंग लैब किस तरीके से होनी चाहिए। हमारी टेस्टिंग लैब नहीं होगी तो हम उसको समझा कैसे पाएंगे, तो परीक्षण लैब होना बहुत ज़रूरी है माध्यमिक स्तर पर। सबसे लास्ट में आता है आपका, वो आता है इवैल्यूएशन, यानी मूल्यांकन के अंतर्गत बाह्य तथा आंतरिक मूल्यांकन को महत्व दिया गया है। इसके लिए अतिरिक्त बहुविध उपागम यानी मल्टीपल अप्रोच का भी प्रयोग मूल्यांकन हेतु किया गया है, यानी कि इसमें हमें मूल्यांकन पर विशेष ध्यान देने की योग्यता रखनी चाहिए। चलिए आगे देखते हैं कि अगली वीडियो में हम लोग क्या लाने वाले हैं आपके लिए। अगली वीडियो में हमारा है विद्यालय शिक्षकों की भूमिका, यानी रोल ऑफ स्कूल टीचर।
ठीक है, अगर ये वाला आपको पार्ट पसंद आया है तो प्लीज़ इस चैनल को लाइक कीजिए, हमारी इस वीडियो को लाइक कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और प्लीज़ इसे इसे शेयर करना बिल्कुल मत भूलिए, क्योंकि अगर आप इसे शेयर करेंगे और आपका हमारा चैनल बढ़ेगा तो आपकी डिमांड के अनुसार हम और भी वीडियो आपको इसी पर प्रोवाइड कराएंगे। इसी के साथ जय हिंद।